स्टार्ट होती है जहाँ पे हाई वन मेंशन में आई होती है, तभी वहाँ इन्हें और वुबुल आ जाते हैं। और जैसे ही वुब्यूल हाई वन को देखता है वो शौक हो जाता है और उसे फटाफट से जाके हक कर लेता है और कहता है, हाइसन तुमने मुझे ढूंढ ही लिया, तुमने अपना प्रॉमिस पूरा किया। और ये सब देखकर इन्हें शौक हो जाती है। फिर वुबुल कहता है कि मैं तुम्हें बहुत मिस कर रहा था, एक भी दिन ऐसा नहीं गया है जब मैंने तुम्हें याद ना किया हो। और हाईवोन भी उसे हक करती है। फिर वुबुल कहता है, thank you हाइसन, तुमने मुझे आखिरकार ढूंढ लिया, तुमने अपना प्रॉमिस पूरा किया, thank you so much हाइसन। और फिर उसे हक करता है। तभी हाईवोन उसे दूर करती है और कहती है कि क्या हम पहले मिले हुए हैं? तो इम्पॉसिबल है कि तुम जैसे हैंडसम लड़के को मैं भूल जाऊं। तो वुबुल कहता है, ये मैं हूँ हाइसन, क्या तुम्हें मैं याद नहीं हूँ? तभी बीच में इन्हें आती है और उसे रोकती है। हाइवोन कहती है, ये मजाक कर रहे हैं ना? तभी वुबुल कहता है, मजाक? तुम्हें पता भी है मैं तुम्हारा कब से वेट कर रहा हूँ। तो हाइवोन कहती है, तुम मेरा नाम गलत ले रहे हो, मेरा नाम हाइसन नहीं हाइवोन है। तभी इन्हें कहती है, I am sorry miss ना, आप डर गई होंगी ना एकदम से, वो बहुत सालों से ये अब्रोड रह रहे हैं ना, तो अचानक से ही थोड़ा एक्साइटेड हो गए। इन्हें वो पकड़ती है और कहती है, प्लीज़ शांत हो जाओ। हाइवोन कहती है, ओ मिस्टर वुयुल, क्या हम पहले सच में मिल चुके हैं? आप इस मेंशन की तरह ही बहुत ज़्यादा हैंडसम है, आपसे मिलके मुझे अच्छा लगा। तभी वुब्यूल उससे माफ़ी मांगता है। फिर हाइवोन वहाँ से चले जाती है। बाद में इन्हें अपने रूम में बैठकर उसी बारे में सोच रही होती है कि कैसे वुब्यूल ने आज हाइवोन को हक करा और कहती है कि कोई कैसे किसी का इतने सालों तक वेट कर सकता है। दूसरी ओर वो ह्यूल हाइसन की पेंटिंग देख रहा होता है, तभी वहाँ इन्हें आ जाती है और कहती है कि क्या तुम ठीक हो? हाँ, मिस ना की और हाइसन की शक्ल तो काफ़ी ज़्यादा मिलती है। तभी वुबुल कहता है, हाँ इन्होंने अपना प्रॉमिस पूरा करा, बट मैं इंसान नहीं बन पाया। तभी इन्हें उसे माफ़ी मांगती है और कहती है कि तुम्हें सच्ची में लगता है कि मिस ना हाइसन की रिकार्नेशन है? तो वुबुल कहता है, हाँ मुझे ऐसा फील हुआ, तभी तो मैं खुद को रोक नहीं पाया। इन्हें कहती है, मुझे पता है तुम्हें कैसा फील हो रहा है, बट वो डर गई होंगी ना, क्योंकि किसी को अपनी पास्ट लाइफ याद नहीं रहती है, तुम खुद को उनकी जगह रख के तो सोचो। वहीं दूसरी ओर सांगी और डोंग से पता लगा रहे होते हैं कि किसने आखिरकार वो सोना लिया, क्योंकि उनके अलावा सिर्फ बटलर जू ही है जिन्हें इस बारे में पता था। तो डोंगसिप कहता है वो तो मर चुके हैं ना, तो वो कहता है नहीं उन्होंने ही लिया होगा और उनके बारे में बुरा बड़ा कहता है। तभी पीछे से वो बिल आता है और कहता है कि हमें किसी मरे हुए के बारे में ऐसा नहीं कहना चाहिए, बटलर जू ने अपनी ड्यूटी अच्छे से निभाई है, उन्होंने आज तक इस घर को बिकने नहीं दिया।
और मैं तुम्हें यहाँ कुछ बताने के लिए आया हूँ। और कहता है तुम्हें पता है आज हाइसन मेरे घर आई। तभी वो दोनों शॉक हो जाते हैं। फिर वुबिल कहता है कि अगर मैं इंसान बन गया होता और क्या पता वो मुझे याद कर लेती। तभी डोंगसेप कहता है आप बिल्कुल पहुंचने ही वाले हैं वहाँ, आपको उस लड़की का खून पीना होगा ताकि आप इंसान बन सकें, अभी आप सिर्फ उसी बारे में सोचो। तो बाद में वो बिल अपने घर आ जाता है। तो इन्हें कहती है तुम कहाँ थे? तो वो बिल कहता है बस मैं ऐसे ही घूमने गया था, क्यों तुम्हें कुछ कहना है क्या? तो इन्हें कहती है नहीं तुम दिन भर से बाहर थे ना, इसलिए मैं सोच रही थी तुम कहाँ गए। वो भी अपने कमरे में रहता है, तभी इन्हें उसके लिए ऑक्स ब्लड लेकर आती है। तो वो भी कहता है ये तुम्हें क्या हो गया है? तभी इन्हें कहती है तुम थोड़े उदास लग रहे थे ना, तो मैं सोचा तुम्हें मैं अच्छा फील करवाती हूँ। और कहती है मैंने सोचा इस बारे में क्यों ना हम मिस ना को खाने में इनवाइट करें, वो ही है जो हमारे गेस्ट हाउस के लिए पैसे इन्वेस्ट करना चाहती हैं, तुम्हें उन्हें जानना चाहिए और तुम्हें उनसे लास्ट टाइम के लिए माफ़ी भी मांगनी चाहिए। तो वो भी कहता है हाँ मैंने भी सोचा है इस बारे में कि तुम ठीक ही कह रही थी। सन अच्छे से अपनी ये लाइफ जी रही है और उसे अपनी पास्ट लाइफ का कोई भी आइडिया नहीं है, कहीं मैं उसके सामने आकर गलत तो नहीं कर रहा हूँ, वैसे भी मैं उसको फेस नहीं कर पाऊँगा क्योंकि मैं इंसान नहीं बन पाया हूँ, मैं अभी भी हाफ वैम्पायर हूँ। फिर इन्हें कहती है तुम उसे हाइसन मत समझो ना, जैसे कि मैंने कहा था कि किसी को अपनी पास्ट लाइफ याद नहीं रहती है, तो तुम उसको हाइवोन ही समझो। तुम इतने सालों से उसका वेट कर रहे थे और अगर तुम्हारी फीलिंग सच्ची है तो उसे ये ज़रूर फील होगा, मैं तुम्हारी हेल्प करूँगी। नेक्स्ट डे इन्हें गेस्ट हाउस के लिए फर्नीचर और बाकी का सामान देख रही होती है तो बहुत ज़्यादा टेंस हो जाती है। तभी उसे वुबिल देखता है और सीधा डोसिक को कॉल कर देता है और कहता है कि क्या तुम बिज़ी हो, तुम उसे ऐसे कैसे छोड़ सकते हो, तुमने तो कहा था तुम उसकी हेल्प करोगे, तुम उसे प्रोटेक्ट करोगे, तुम्हें उसके बर्डन्स कम करने चाहिए, तुम ये क्या कर रहे हो? तो डोसिक कहता है तुम ये क्या कह रहे हो? तो वो भी कहता है मैं इन्हें की बात कर रहा हूँ, तुम्हें उसकी हेल्प करनी चाहिए क्योंकि वो खुद से तुमसे हेल्प नहीं मांगेगी, वो दिन भर से कितनी स्ट्रेस्ड है गेस्ट हाउस की रिसर्च करते हुए, तो तुम्हें उसकी हेल्प करनी चाहिए। तो दोषी कहता है तो तुम ये मुझसे क्यों कह रहे हो? तो वो बुल कहता है क्योंकि मुझे उसको फ्रस्ट्रेट देखकर अच्छा नहीं लग रहा है, और कॉल काट देता है। बस इन्हें वो कॉल आ जाता है डोसिक का और कहता है कि क्यों ना आज हम गेस्ट हाउस में फर्नीचर देखने के लिए चलें। तो इन्हें कहती सच्ची में? हाँ मुझे रियल में भी वो चीज़ें देखनी है। तो डोसिक कहता है हाँ अगर तुम ऐसे जाओगी तो तुम्हें इनएक्सपीरियंस समझकर वो तुम्हें लूट लेंगे, तो चलो मैं तुम्हारी हेल्प करता हूँ। तो बस दोनों चले जाते हैं और गेस्ट हाउस के लिए फर्नीचर और बाकी का सामान देखते हैं। फिर दोनों साथ में लंच करते हैं और फिर डोइसिक उसे घर छोड़ने के लिए आता है।
वहीं सांघी और डोंगसेप आते हैं वुब्युल से मिलने उसके घर और बाद में उसके कमरे में जाकर तलाशी लेते हैं कि आखिरकार वो सोना कहाँ गया। तभी देखते हुए सांघी को वहाँ मिलता है बिल्ली का बाल। डोंगसेप और वुब्युल कहते हैं तुम्हारा कहने का मतलब क्या है कि सोना मिस्टर को ने लिया है? सांघी कहता है हाँ, हमारे अलावा सिर्फ मिस्टर को को ही पता था कि तुम वहाँ सो रहे हो। तो वुब्युल कहता है नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, तुम गलत कह रहे हो। तो सांगी कहता है तो यहाँ बिल्ली का बाल कैसे आया? डोंगसेप कहता है हमें पक्का नहीं पता है कि ये बाल मिस्टर को का है या नहीं। तो सांगी कहता है ठीक है, तो हम इसके बारे में पता लगाते हैं। बाद में डोंगसेप, सांगी और वुब्युल बैठ के ऑक्स ब्लड खा रहे होते हैं। तो सांगी कहता है अगर अचानक से लड़की वापस आ गई तो? डोंगसेप कहता है तो क्या हुआ, ये वुब्युल का घर है। तो वुब्युल भी कहता है हाँ तुम आराम से यहाँ रहो। तभी वहाँ इन्हें आ जाती है और कहती है कि ये यहाँ क्या हो रहा है। तो वुब्युल कहता है ये लोग मेरे दोस्त हैं। तभी वो दोनों अपने आप को इंट्रोड्यूस करते हैं। तो इन्हें कहती क्या मतलब ये भी वैम्पायर्स है? डोंगसेप कहता है इसमें कोई प्रॉब्लम है क्या, हम अपने दोस्त के घर आए हैं। तो इन्हें कहती हाँ मुझे प्रॉब्लम है, और कहती है कि तुम ऐसी किसी को भी मेरे से पूछे बिना यहाँ ला सकते हो, ये बहुत गलत है, तुम फटाफट से इस घर से निकल जाओ। और डोंगसेप की उसकी बहस होती है तो वो भी उसे रोकता है। तो इन्हें कहती है अगर तुम्हें इनको रोकना है तुम भी यहाँ से निकलो। तभी वो भी कहता है चलो हम चलते हैं, हम बाहर जाके ये खा लेंगे, और उनको लेकर वहाँ से चला जाता है। तो बाद में वो बुल बैठा होता है तो इन्हें आती है और कहती है तुम कैसे मेरे पीठ पीछे उन अपने दोस्तों को यहाँ लेकर आ सकते हो। तो वो बिल कहता है सॉरी बट तुम गुस्सा मत हो। फिर इन्हें कहती है कि इस वीकेंड में दोइसिक को इनवाइट कर रही हूँ। तो वो बिल कहता है क्या मिस ना भी यहाँ आएंगी? तो इन्हें कहती है हाँ मैं उन्हें कॉल करती हूँ, और कॉल करती है और कहती है क्या इस वीकेंड आप फ्री हैं? तो हाइवोन कहती है हाँ मैं इस वीकेंड फ्री हूँ। तो इन्हें कहती है तो आप सैटरडे को दिन में हमारे घर आएंगी? तो हाइवोन कहती है हाँ मैं बहुत एक्साइटेड हूँ। तो इन्हें कहती है चले ठीक है हम फिर मिलते हैं, और कॉल रख देती है। तो फिर इन्हें कहती है वो बिल को ये तुम्हारा चांस है, गुड लक, और तुम्हें तीन बातें ध्यान में रखनी होगी, उसे तुम हाइसन नहीं बोलोगे और ना ही तुम फिजिकल कांटेक्ट करोगे, उसे अचानक से हक भी नहीं करोगे और उसे घूरोगे भी नहीं, इससे लोग अनकंफर्टेबल होते हैं। तो बुलबुल कहता है ना मैं उसके नाम से उसे पुकारूँ, ना मैं उसे हक करूँ, ना ही मैं उसे देखूँ, ये तो बहुत गलत बात है। तो इन्हें कहती है सबसे अच्छी बात तो ये होगी कि तुम अपना मुंह बंद करके रखो और ख़ास करके ये ध्यान रखना कि कहीं तुम्हारी असलियत उन लोगों के सामने बिल्कुल ना आ जाए। फिर इन्हें कहती है तुम थोड़े नर्वस लग रहे हो, क्या तुम्हारा एक्साइटमेंट से दिल धड़क रहा है? तो वो कहता है नहीं ऐसा कभी नहीं हुआ है आज तक। तो इन्हें कहती है ये कैसे हो सकता है कि तुम्हारा दिल नहीं धड़क रहा है, क्या तुम पागल हो?
तुम इतने सालों से किसी का वेट कर रहे हो, किसी को देखने के लिए बेचैन हो, तो यही तो प्यार होता है। ज़रूरी नहीं है दिल धड़कना और एक्साइट होना ही प्यार होता है। फिर इन्हें उसे कहती है जो तुम्हें मैंने बताया उसे तुम याद रखना, तुम्हारी एक गलती से कहीं हमसे हमारी इन्वेस्टमेंट ना छिन जाए। फिर वो भी उसे thank you कहता है और इन्हें वहाँ से चले जाती है। नेक्स्ट डे वो भी बिल्कुल सूट वूट में रेडी होकर आता है बाहर और इन्हें भी वहाँ आ जाती है और उसका कोट ठीक करने लगती है। तो वो भी उसे thank you कहता है। फिर इन्हें कहती है आज मैं तुम्हें अलाउ कर रही हूँ और फिर अपनी आंखें खोल देती है और कहती है बताओ तुम्हें क्या लग रहा है। तो वो भी कहता है ब्यूटीफुल तुम्हारी आंखें। बट तभी वहाँ पे दोइसिक और हाइवोन आ जाते हैं तो इन्हें उन्हें अंदर लेकर आती है और हाइवोन घर देखती है। तभी वो बिल उसको एक बुके देता है और उसका welcome करता है। तो इन्हें कहती है चलो तुम मिस ना को ये घर दिखाओ। तो वो बिल उसे लेकर घर दिखाने ले जाता है। फिर हाइवोन उसे कहती है ये घर जितना सुंदर बाहर से है उससे कहीं ज़्यादा सुंदर ही तो अंदर से है, क्या इसे रेनोवेट करने की ज़रूरत है, ये तो ऐसे ही बहुत सुंदर है। तो वो बिल कहता है तुम्हारी और मेरी सोच कितनी मिलती जुलती है। फिर हाइवोन कहती है मैंने देखा ये घर तो मिस जो के नाम पे है, तो तुम यहाँ कैसे रह रहे हो। तो वो बिल कहता है हमारे पूर्वज का कुछ लेना देना था शायद इसीलिए। तभी वो हंसने लगती है। तो वो भी उसकी आंखों में देखता है तो उसको उसकी आंखों में रिफ्लेक्शन नहीं दिखती, तो वो शॉक हो जाता है। तो हाइवन कहती है तुम मुझे ऐसे क्यों देख रहे हो। तो वो भी कहता है नहीं नहीं कुछ नहीं। फिर वो लोग खाना खाने बैठ जाते हैं। तो डोइसिक वाइन देता है वुबिल को, तो इन्हें कहती है नहीं ये वाइन नहीं पी सकते। तो हाइवन कहती है मैंने सोचा था कि ये वाइन मैं उन लोगों के साथ पीऊँगी जिन्हें मैं पसंद करती हूँ। तो वो भी अपना गिलास आगे कर देता है। तभी इन्हें उसे पैर मारती है, तो वो बिल फिर उसके लिए मना कर देता है। बाद में हाइवोन उसे एक श्रिम्प देती है खाने को, तो इन्हें मना करती है, बट फिर भी वो बिल उसे उठाता है और खा लेता है और उसको बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो वो बहुत ज़्यादा श्रिम्प एक के बाद एक खा लेता है और वो उन्हें खाने के बाद ड्रंक हो जाता है और अजीब हरकत करने लगता है। तभी इन्हें उन्हें सॉरी बोलती है और कहती है इसे वाइन की स्मेल से ही चढ़ गई है और उसको उठा के बाहर ले जाती है और कहती है ये मैं इसलिए नहीं कर रही हूँ क्योंकि मैं तो नफरत करती हूँ, बट मुझे ये करना होगा, और उसको एक थप्पड़ मार देती है। तभी कहती है वो बुल को देखो मेरी तरफ देखो, तुम्हें मैंने कहा था ना कि तुम्हें गलती नहीं करनी, बट तुमने ये क्या किया। तभी वो भी उसे कंधे में सर रख देता है और कहता है थोड़ी देर मुझे ऐसे ही रहने दो। अंदर डोइसिक और हाइवोन बातें कर रहे होते हैं, तभी डोइसिक का कॉल आता है और वो उठ के वहाँ से चला जाता है। तभी इन्हें उठाती है वो बिल को और कहती है कि चलो उठ जाओ, वो हमारा अंदर वेट कर रहे होंगे। तभी वो भी उसे सॉरी कहता है और वहाँ से चला जाता है। अंदर हाइवोन ड्रिंक कर रही होती है, तभी ऊपर का लैंप हिलने लगता है और जैसे ही वोब्यूल और इन्हें अंदर आते हैं वो लैंप फट जाता है और हाइवोन चिल्लाती है। तभी एकदम से वोब्यूल वहाँ से हवा की तेज़ी से भागता है और डोइसिक जैसे देखता है उससे पहले ही इन्हें उसे खींच लेती है अपनी ओर और, और वो भी हाईवन को बचा लेता है। और यही होता है एपिसोड नंबर सेवन फिनिश।